दोस्तों नवस्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में तो आईए आई सिखते हैं आप Windows 10 में कैसे यूजर क्रिट कर सकते हैं बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि Windows 10 ओपरेटिंग सिस्टेम है तो यूजर आडी कैसे क्रियेट करेंगे तो आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूं कि आप एक नए यूजर कैसे बना सकते हैं और अगर पासवर्ड रिसेट करना हो तो कैसे रिसेट कर सकते हैं दोस्तों आगे जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगए तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ सेर कीजिए तो आएए स्टार्ट करते हैं आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करना होगा और यहां पर देख सकते हैं इसे नलप मेनू में आओ जैसे जे हाँ, मैनेश पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं, सिस्टम टूल, टस्क्स इडियूल, इवेंट वीवर, लोकल यूजर एंड क्रुप्स, लोकल यूजर एंड ग्रुप्स पे क्लिक करना होगा आपको, यहाँ पर क्लिक करने के बाद तो दो option दिखेंगे users and groups तो यह हुए आपका user जिसमें कि आप देख सकते हैं administrator है और बाकी और भी users हैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ अगर आपको start menu में this PC ना देखे तो आप यहाँ पर explorer देख सकते हैं इसको task bar बोलते हैं तो task bar पर आपको click करना होगा और यह explorer जो ह सकते हैं this PC है यहां पर आप click किजिए direct manage पर जाईए सेम चीज जो पहले खुला था सेम वही option खुलेंगे आपको same window खुलेगी आप फिर local users में जाईए और यहां आप सेम देख सकते हैं users and groups है एक और तरीका है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ आपको run पर जाना है window और आर बटन साथ में press करना होगा यहां पर type करना होगा lusrmgr.msc और enter कर देना है same window खुलेगी आप यहां भी देख सकते हैं same वही window खुल रही है लेकिन यह इसमें बाकी और जो option थे वह नहीं available क्योंकि यह जो command है केवल local user and groups को manage करने के लिए है तो आप यहां से भी इस window पर जा सकते हैं तो मैं अभी फिलाल इसको close करता हूँ दुबारा वहीं चलते हैं same option के थ्रू दिस PC manage इसको expand कर लिजे maximize कर लिजे local users user और यहां पर आपको right click करना होगा नए user बनाना होगा तो नए user बनाते हैं जैसे test full name देना है तो आप दे सकते हैं test user आप अपने according कुछ भी जो आपको requirement है आप उसके according आप डाल सकते हैं नाम यहां पर मैं यहां टेस्टिंग के लिए आपको दिखा रहा हूँ तो मैं test डाल देता हूँ यहां पर आपको password डाला होगा जैसे आप मैं ABCD कुछ डाल दे रहा हूँ और सेम आपको password और confirm password दोनों password सेम होना चाहिए आप user must change password at next login को अगर check करते हैं तो जैसे जो यह user है अगर login करने का try करेगा तो वहां पर उसको पहले password reset करना पड़ेगा तो आप चाहते हैं इसको ऐसा तो आप रख सकते हैं otherwise इसको हटा दीजिए आप इसमें से कोई option ले सकते हैं user cannot change password या password never expire तो अगर इसको select करेंगा तो user का है अपने आप password नहीं change कर सकता है और password never expire तो इस चीश सेलेक्ट करते हैं तो user का जो password वह expired नहीं होगा तो हम लोग ऐसे default रहने देते हैं create करते हैं इसको close कर देते हैं आप यहां देख सकते हैं test user आ गया अगर दुबारा आपको जिससे password reset कर करना होगा इस user को तो same ही यह window open करना है आपको right click करना है set password पर click करना होगा proceed करना होगा और यहां वैसी same आपको password डालना होगा और password डाल करके आपको okay करना होगा आप यह देख सकते हैं the password has been